मत्यफदेश विधानसवा के मौनसुन सत्र का आज से आगास हो गया सत्र में शामिल होंगे विधानसवा शामिल होने के लिए विधानसवा पहुँच हो है CM राक्टर महुनियादा 3 जुलाय को महुन सरकार का पहला पूर्ण बजट पेश होने जा रहा है ये सेशन, ये सदन, ये सत्र जो है 19 जुलाय तक चलने वाला है जिसमें कुल 14 बैटके होंगी नेता प्रतिपक्ष ववंग सिंगार का बायान साबने आया है वित्य सिती को लेकर श्वेत पत्र लाएगी कॉंग्रेस तो इस सत्र में शामिल होने के लिए सुबिक मुख्या पाकाईदा विधात सभा पहुंचे है और उधर देखिए कॉंग्रेस के तरफ से भी पूरी तैयारी कर ली गई है नेता प्रतिपक्ष ववंग सिंगार का कैना है विध्यस तदी को देखते हुए श्वेत पत्र लाएगी कॉंग्रेस तो विपक्ष के अपनी अलग तायारी है विपक्ष के पास मुद्दों का भर्मार है कि सारों का मुद्दा हो नर्सिंग घोटाले का बेरोजगारी विध्यस तदी को लेकर ऐसे तमाम ज्वलंद मुद्दे हैं जिसको लेकर विपक्ष हमलावर रहेगा तो मौनसुल सत्र से पहले डॉक्टर मोहन यादव कैबिनेट की बैठक हुई और गौस अन्रक्षन को लेकर मोहन कैबिनेट का बड़ा फैसल लिया गया है गौत असकरी करने पर साथ साल की सजा का प्रादधान होगा ये बड़ा फैसल लिया गया है मोहन कैबिनेट में गौत असकरी करने वालों को साथ साल की सजा का प्रादधान मौनसुल सत्र से पहले यह बैठक अपने आप में बहुत खास मुहन कैबिनेट की सियाब के अध्यक्ता में बैठकोई जिसमें गौ तसकरी करने वाले जो माफिया हैं उनकी अप ख्याप नहीं है क्योंकि सव्जा का प्राब्धा ने आप में साथ साल कर दिया किया है आप मौण संथि से पहले मोहन कैबिनेट की बैठक कोई है गौस सानर नक्षिन को लेकर मोहन कैबिनेट का यह बड़ाएश्टा क्योंकि यह विए markt दोक्ता है अमर्थान जैशी में च nephew लिए गए बेंटित लिए मिलतोली कियाबिनेट में बड़े फैसले लेकिन पहले आपको तस्वेरें दिखा मिल रहा है एएएं यहां पर सदनि विपक्षितांक के विधायक वो करता है सदन के पहले ही हंगाना कर रहा है यहां पर काफी जाधा हंगामा कि सरकार की सरकार एकंब और चंछul जाएं Намका कर रहा है जालों की सरकार है इसलिए बचाने के लिए आम लोग चाहते हैं बैस ऑख खुली वेस हो पटल पर पानी का पानी होना चाहिए लाइफ टेलीकास्ट के मांग यहां पर विपक्षी दल की विधायकों ने की है और आप देख रहे होंगे आप जैवर्दन सिंग्विक्रांद भ जो है सभी विधायक यह मांग कर रहे हैं कि जो नर्सिंग उटाली पर चर्चा है वो सार्थक रूप में हो और यहां पर जैवर्दन सिंग्व भी मौजूद है उनसे बाचीत करने की हम कोशिश करेंगे क्योंकि लगातार देखिए मांग उठ रही है वो भी लगातार इसक अगर देखा जाए तो विपिका जो हंगामा है वो सदन के पहले देखने को मिला विपक्षी बोल रहा था कि वो सदन के अंदर हंगामा ज़रूर करेंगे लेकिन यह जो एपर तमाम जो विपक्षी दल की विधायक हैं जो पहन कर आए हैं वो कहीं न कहीं यहां पर साफका कॉमेंट आपका चाहिए जी देखिए इसमें कहीं ना कहीं जिस प्रकास है व्यापम घुटाले में भी बहुत सारे लाखों युवाओं के साथ अन्याय किया गया था उसी प्रकार नर्सिंग कॉलेज घुटाले में भी इन लोगों ने फरजी कॉलेज को परमिशन दी परमिशन दी परमिशन दी परमिशन दी जाए उसको परमिशन दी जाए उसको पर विपक्ष करता हुआ नजर आ रहा है और तमाम तरीकों से अगर देखा जाए तो यहां पर काफी जादा एक हंगामे का दौर सदन शुरू होने के पहले ही देखने को मिला है हला कि मोहन कैबिनेट के बैठक के बारे में हम सरस्या कर रहे थे तो मोहन कैबिनेट के बैठक में गौत तसकरी को लेकर एक बड़ा फैसला जो है वो अगर आज इसको लेकर विदेख रखातर तयार होता है तो यहां पर एक बड़ा फैसले सरकार की और से देखा जाएगा यहां पर देखिए अभिलाश पांडेजो की विधायक हैं उनसे बाचित करने की कोशिन करेंगे सर्क नर्सिक को देखिए सकता पक्ष की विदायक थोड़ा जो है इस सवाल से एक तरीके से थोड़ा बचते हुए जरूर नजर आ रहे हैं लेकिन कहीं न कहीं यह हंगामा भी थमने वाला नहीं है बहुत जो है बड़िस्तर पर हंगामा लगातार यहां पर देखने को मिल रहा है तो कहीं देखिए विदानसभा की कारवाई किस कदर हंगामेदार होने वाली है इस जो भार अभी सदन के हंगामा हुआ है विपक्ष की ओर से इससे साफ तोर पर पता चल रहा है लेकिन सरकार की जो आज कैबिनेट में बड़े फैसले क्योंकि अचाना कैबिनेट बुलाई गई है ह इस पर कड़ी सजा का प्रावधान जो है इसको लेकर चर्चा जो है वो की जा सकती है तो कहीं न कहीं बड़े फैसले हैं सरकार के जो कि आज कैबिनेट में आये हैं जो की आने वाली समय में देखने को मिलेंगे और आज सदन में भी देखने को मिल सकते हैं लेकिन फिलहाल आज सदन हंगामेदार रहने के पूरे-पूरे असान है, पहला दिन है, लेकिन सदन पूरी तरह से जो है, आज की दिन में चल पायेगा नहीं, ये तो फिलाल विपक्ष और पक्ष मिलकर तैय करेंगे, जो कि, क्योंकि हंगामेदार भी रहेगा, सरकार गौन दसकरी को लेका जो बड़ा फैसला लाने वाली है उसको लेकर भी रहेगा और कई फैसले जो है वो कैबिनेट में होए होंगे वो आज सदन के अंदर जो है वो सहमती के साथ पास होते हुए दिख सकते हैं जी लेकिन अमरताशी नर्सिंग घुटाले को लेकर चातरों का गुस्सा हमने सडक पर भी देखा है और अब देखिया पे सदन के बाहरी जिस तरीके सी विपक्ष हमलावर है ये साफ मैसेज देने की कोशिश कर रहे है कि सदन की कारवाई जब होगी तो विपक्ष का आकरामा के एक दम रुक रहने वाला है नर्सिंग घुटाले को लेकर पिल्कुल देखिए जाहिर तोर पर और क्योंकि देखिए लाकू स्टूडेंट्स के भविश्य का सवाल है शायद यही वज़ा रही है कि इतना जादा हंगामा यहाँ पर जो है देखने को मिल रहा है ही कोऊग्रिस मुद्डे को आसानी से चोड़ने वाली नहीं है यह मुद्दा को लेकर स्थगन प्रस्ताव लेकर आ रहा है, स्थगन प्रस्ताव आएगा विपक्ष आता है कि इस पर चर्चा हो, क्योंकि आर्योग प्रत्यारॉप का दौर जो है वो लगातार सदन के अंदर देखने को मिलता है, लेकिन विपक्ष इस पर जो है वो चर्चा की मांग कर रहा ह और चर्चा अगर होती है तो जाहिर तोर पर हंगामा भी काफी जादा देखने को मिलेगा क्योंकि सदन आकाच पहला दिन है सदन शुरू होने से पहले ही विपक्षियां पर वो काफी हंगामेदार जो है वो मोड में नजर आया है तो कहीं न कहीं नर्सिंग घोटाले का जो मुद्दा है चाहे वो सडकों पर हो सदन के बाहर हो चाहे वो सदन के अंदर हो सभी जगे गूशता हुआ नजर आने वाले है और विपक्ष इस पूरे बुद्धे को अच्छे से बुनाने की कोशिश कर रही है लगतार सरकार से सव अब भले ही कर रहे हो कि वो विपक्ष के जो है संगामे से कहीं से कहीं तक कोई डरने वाले नहीं है उनके पास हर चीज़ का जवाब है और इसी बीच नरे शिवाजी पटेल जो कि स्वास्तराजी मंतरी है उन्होंने एक बड़ा आरूप लगाया है कि इस पूरे घोटाले हमें ततकालीन सरकार यानि की कॉंगरिस सरकार की मंतरी विजलक्षमी सादो की उपर गंबीर आरूप नजर आये हैं जिसकी वो जाच करवाने वाले हैं उस जाच के जरीए क्या कुछ उनकी सलिपता है वो भी जानने वाले हैं लेकिन अगर इसी तरह से देखिए दोनों ही पर्टियों के आरूप प्रत्यारूप का दौर इसी तरह जारी रहा लेकिन जायरतोर पर सार्थक चर्चा इसलिए जरूरी है क्योंकि स्टूडेंस का भविश्य जरूरी है और इसी को लेकर जो है यहां पर पक्ष और विपक्ष हंगामा भी कर सकते हैं लेकिन क्या कुछ सत्तापक्ष कराएगा किस तरीके से वो काउंटर करेंगे क्या उनकी रणीती और स्टाटीजी है सत्तपक्ष के मंत्रियों का कहना है और क्योंकि अब सदन की कारवाई अंदर शूरू हो चुकी है तो हो सकता है कि सदन शूरू हो सबसे पहले तो निध्पन का उलेक है उसके बार जो है वो सदन की कारवाई पूरी तरह शुरू की जाएगी लेकिन यहाँ पर सरकार की तमाम मंत्रियों को कहाना है कि कॉंग्रिस के पास कोई मुद्धा नहीं है इसलिए बिना वज़े ये वाला मुद्धा वो खड़ा कर रही है लेकिन सरकार के पास सारे जवाब है और यहां पर बड़ा आरुप खुछ स्वासराजय मंत्री लगा रहे हैं कि कॉंग्रिस-सरकार money का प्रदेश रहे हैं तो कहीं लिपक्ष के विधायों क्योंकि संख्या बलबKay कम हो though लेकिन विपक्षिया पर मजबूती के साथ सारे मुद्ध को रख्तों नजर आ रहा है। सरकार के पास झादा विधायके ज़वाब देने के लिए भी तमाम मंत्री हैं। तो सभी मंत्री और विधायकों से सवाल करते हुए इस मुद्दे को लेकर विपक्षी दल की विधायक भी नजर आने वाले हैं जी अमने ताज जो क्याबिनेट की बैठिक भी हुई है गौत असकरी के अलावा माफियाओं की खिलाफियाँ पे साथ साल के अब सजा का प्रावधान दिया है इसके अलावा क्या बड़ी फैसली इस बैठिक में लिए गए है बिल्कु देखे क्याबिनेट की जो बैठक हुई है उसकी जानकारी अब से पुछी देर बाद प्रावधान नहीं देखा जाता है कोई कड़ी सजा जिसके घर पे वो बोर्वेल होता है या फिर कोई भी घटना होती है उसके बाद नहीं दी जाती है लेकिन ऐसे में जो है एक बड़ी फैसला यहाँ पर काबिनेट में लिया गया है हो सकता है कि आज उसको लेकर जो है वो सदन में चर्चा भी हो कि अगर कोई बच्चे बोर्वेल में गिलते हैं नलकूप को लेकर जो है बड़ा फैसला हो सकता है कि यहाँ पर लिया जा सके लेकिन कहीं न कहीं जो तमाम फैसले हैं वो जायर तोर पर जंता से जुड़े होए रहेंगे और बड़े फैसले जैसे गौत तसकरी को लेकर कोशिशे की गई थी और इस सरकार के तरफ से भी यह बड़ा फैसला लेया जा रहा है तो देखना होगा कि इन फैसलों का किस तरीके से असर सामने आता है अब मैं ताम शिया आप इस खबर पर नज़र बनाए रिखिए फिलाल विस्तार से जानकारी देने के लिए आपका ब